हालो एग्रिवन आई सेल फार के वन्समोर और मोस्ट वेलकम अन्माइ यूटूब चैनल इक्जाम मंच पारान क्लासेस जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था कि मैं क्लास 10 के बच्चों के लिए भी वीडियो बनाऊंगा तो आज हमने सुर्वात कर दिया है और ये क्लास 10 के बच्चों के लिए पहला वीडियो होगा और लेकिन ये है कि क्लास 10 के बच्चों से मिरा रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो देखने से पहले क्लास 9 का जो मैंने पहला और दूसरा वीडियो बनाया है वो जरूर देख ले हैं क्योंकि बहुत सारी चीजें इसमें जरूरत और समझने में भी आसानी होगी और आप लोग को तो सब पढ़ना है आपको बूर्ट का इक्जाम देना है इस वज़ा से आप एक तरफ से चलिए अच्छे से पढ़िए और मने कहा भी था कि मुझे थोड़ा आप लोग के लिए ज्यादा मेहनत भी करना पड़ेगा क्योंकि म और प्लस एडिशनल उसके वारे पर भी डिसकस्न करवांगा इसमें एडिशनल में जैसे या श्चांद आडी सर्मा या रसक्रवान को भी इंग्लूट करूंगा और जितने जल्दी एडिशनल मेरी कंप्लीट होती है या साथ ही साथ देखेंगे बीच में हम उसके भी साथ पैटर्न को बदलता है या किस टाइप की कॉश्चन साते हैं वो सारे डिसकस करवांगा लेकिन सबसे पहली जो प्रियारिटी है वो हमारी यही है कि पहले हम NCRT के बारे में डिसकस्न करें और NCRT के बारे में बताएं तो पहला चैप्टर आप लोग करिए लंबर है हम सुर्वात वहीं करते हैं और क्योंकि हम डिफनीशन इसमें नहीं बताएंगे एक भी किसी भी नंबर्स का तभी हम बोन रहे हैंगी क्लास 9 और क्लास 10 का जो पहला और दूसरा वीडियो में उसको आप लीज एक बार देख करके फिर उसके बाद आप ये वीडियो लोग दे देखेंगे अब लोग स्टार्ट करते हैं आईए देखा जाए चैप्टर का नाम है रियल लंबर है अगा सुर्वात हमने किया किसे क्लास 10 को हम बढ़ाएंगे क्लास 10 की एंसी आईटी की सुर्वात कर रहे हैं पहला चैप्टर है आपका रियल लंबर है देखें रियल लंबर को रियल लंबर पढ़ने से पहले इसमें जो सबसे पहला आपका एक खीरव है वह बताता हूं आपको कि एरब का नाम क्या है इस प्रिफ डिवीजन लेमा ब्लैक से लिखू ज्यादा सही रहेगा प्रिफ डिवीजन या अलगर्थम बोलते है इसको यह आप यहां ब्रैकेट में कर लीजे कर लेमा कुछ भी लिख देता है यहां पे इप्रिफ डिवीजन आप गर्थम बोलिए या दे देता है कि इप्रिफ डिवीजन लेमा कुछ भी दे दे यह दे या तो यह दे दे देखिए इसमें है क्या सबसे पहले इसमें आप कुमेंट कुछ लिखता हूं और कुछ बताता हूं आगे देखिएगा कि इवन दैट हूं दाटう हूं आगे शेश के ओ देखgallar मेंटा आएू वी हुआं दूं दोली आगे旋 दोल्त दोल्त क्वर्ण दोल्त इसमें दोल्त देख यह दो दिखर है दोधर दोलिघ्एग डिएदाटी थाओन. there exist unique integers q & r यहां लिखते हैं हैं कि such that a equals to bq plus r where r is greater r equal 0 but less than b यह पूरा रहा आपका equivalent division algorithm जो एक theorem दिया है यह पूरा उससे related उसकी definition और यह उससे related रहां कि given that two positive integers a and b there exist unique integers q & r such that a equals to bq plus r where r is greater r equal 0 but less than b अगर ऐसा दिया है तो इसको बोलते हैं Euclid division algorithm या Euclid division lemma अब यह लिखा कैसे हम आपको वोगता है simply आपने division पढ़ा होगा मैं यहां पर बताता हूं आपने simply division पढ़ा होगा क्या पढ़ा है जिसे अगर कोई number रहता था माल लिखे एक number वारे पास five है इसको आप two से divide करते थे तो two two is a four one query अब बहुत जब छुटे class में पढ़ते थे class third fourth या fifth जिसमें भी पढ़ा होगा कि अगर ऐसे division देता थो और बात में कहता था कि verify the answer तो verify answer करने के लिए करता था तो आप क्या करते थे आप यहाँ पे five is equal to लिखते गया थे कि इसका इसमें multiply करते थे two into two और बात में जो remainder आया उसको add कर देते थे तो देखे two two is a four one add कर दिया five five ग्रावर अकर यह दुने equal आ जाता था और कहते थे कि हमारा answer सही है यह वही चीजी लिखा गया है पैसे देखिए यहाँ पे दो positive integers की बात कर रहा है क्योंकि जो हमने divide किया either five को यह जिससे divide किया है वो देखे दोनों positive लिया है तो यहाँ पे भी अगर हम लोग एक को suppose करिए बी से divide करते हैं और माल लेरे percent q आ रहा है और remainder r आ रहा है तो यहाँ भी अगर answer verify करना हो तो a is equal to इसका इसमें multiply करेंगे तो b into q होगा या b q हो जाएगा नहीं लिखते यहाँ इंटू b q और plus remainder हमने add कर दिया देखिए यही मिला b q plus r और यहाँ एक जो condition इसमें लिखा है हमने की r is greater r equal 0 but less than we इसका मतलब समझे है आप देखिए जो यहाँ r आया है यहाँ रिमेंडर यह तो 0 के बराबर हो जाए जिरो के बराबर कब होगा जब complete divide हो जाएगा जैसे कर यह 4 होता अब 2 से divide करते तो 2 तूसा 4 आप यहाँ पे देख रहे यह 0 होगा म यह तो 0 से बड़ा हो जीरो से बड़ा को मतलब यहाँ 1 आया है तो 0 से बड़ा है लेकिन यह देख रहे हैं यह हमेशा जो है जिससे आप divide कर रहे हैं यहाँ देखिएगा यह 1 है जिससे divide कर रहे हैं उससे हमेशा कामाता है तब ही आपने लिखा है जैसे यह यहाँ divide किया य यह Q Q कोसेंट आया आप B से डिवाइड कर रहे हैं, R रिमेंटर आ रहा है, तो जो यह वैलू आएगी, वो हमेशा यह तो 0 कवाएगी जब कम्प्लीट यह इसको डिवाइड कर देगा, यह तो 0 से बढ़ा आएगा, लेकिन हमेशा जिससे डिवाइड कर रहे हैं, उससे छोट होगा, सेम इसी को हमने ऐसे लिखा है, तो यह आपका रहा, यह ग्लिट डिविजन, अलगर्थम, काई एक ठीरम, इसको आप याद रखिएगा, यहाँ से एक फार्मूला मिला आपको, क्या मिला, फार्मूले में आप देखिएगा, इसको हम पूरे को लिख सकतें, क्योंकि एक जो डिवाइड करने के बाद आ रहा है, आपके रहा है, जिससे डिवाइड कर रहा है, इसको हम लिख सकते हैं, डिवाइड़ेंट लिए यह इक्वएल इस किसके होगा, डिवाइजर, रही यहाँ क्या था जिससे डिवाइड कर रहे है, डिवाइजर हुआ, ईन्टू लगाएंगे, यहाँ क्या होगा, फ्लेस इसमें हम लोग रिमेंटर एट कर देंगे, यह रिमेंडर हुआ, तो यह आपको एक फार्मूला मिला, तो चाहे आप यह लिखे, चाहे आप यह लिखे, बाद देखिए, तो आपने हाँ क्या देखा, कि अगर दो पॉजिटिव इंटीजर्स दिया है, और इस तरीके से दिया हुआ है, कि अगर आप एको भी से डिवाइ से हमेशा रिमेंडर क्या होगा, कम होगा, लेकिन जीरो से क्या होगा, बड़ा होगा, इस चीज को ध्यान दीजेगा, और वैसे भी आप यह बहुत पहले से पढ़ते हुए, इस चीज के वारे में आए हैं, तो यह धीरम रहा आपका इकलिविजन लेमा, यह पहला धीरम है और इसी बेसिस पे आपका क्या है, कुछ प्रॉब्लम्स दीए हैं, यह चीज में आपको और बता दू, जो यह इकलिविजन लेमा इस पेसली यूज किया जाता है, यह फाइंड दे एस सी आपका तू गीवन नमबर्स, टू गीवन पॉस्टिव इंटीजर्स आप कह सकते ह मतलब आप यह समझ Diese, जैसे आपने सिये निकाल पहले आप मतिक्ण में प्रॉटेंट मेजंड से निकाल देते थे और उसी को उसीária सीव को मालिजें बँवयर्ण बगदे नमबर्स निकालना हुआ, तो इस सीव को हम लोग इसके हेल्प से निकालते है तो इस्पेसली जो यह आपका थीरम है यह SCF find करने के लिए है तो यह थीरम आपको याद रहे और यह थीरम इस्पेसली है किसीज के लिए तो उसके लिए आप एक नोट के तौर पे आप हमेंसा याद रखिएगा कि यह इपली डिवीजन लेमा कहां यूज होता है मैं यहाँ नोट में लिख दे रहा हूँ जिससे आपको याद रहे कि इपली डिवीजन लेमा या अलगर्थम इपलीट्स डिवीजन आप अलगर्थम करें यह लेमा कहां मैं लेमा लिख देता हूँ है झालगर्थम हें तू आजिट्यू इंटिजर्स अभी हम आपको एक एक्जामपल लेकर के बताएंगे कि कैसे स्ट निकाला जाता इसका कि जो यह इवली डिविजन लेमा है इसके हल्प से कैसे स्ट निकालेंगे उसी के बारे में हम आपको आगे बताएंगे कि इसको रफ करते हैं उसके बाद हम आपको एक्जामपल लेकर बताते हैं कि कैसे क्या करना इसमें कर दो कर दो कर दो कर दो कजिएऑर के उन लिया करू भी ऊयक मैं नहीं कि पोड़ कर थेवान्ग अच csंप घड़ स置ब य घो अजल सक्फ nice पमें में अचज। यह यह शर हो हुआ है कि जैसे कोश्चन आपका रहा कोश्चन कुछेगा क्या कि कहेगा कि वे एह bringen तक कि उुज कि श. यू thehow यू दिए बिद्विजिन ょुजम्त पकाद Kl petition वेLL खवच्प्द भरने लिखन यू से May find the SCF of 135 and 225 ऐसे आएक एक्जाम में क्या कहेगा? Use Euclid Divisional Lemma to find the SCF of 135 and 225 मतलब Euclid Divisional Lemma को आपको यूज करके क्या करना है? SCF पता करना है उसके लिए सबसे पहले आप एक काम करिएगा इसको जैसे simply divide करते हैं मैं आप कहा साइड में बताने नहा हूँ इसको आप ऐसे लिख लीजिएगा तो थोड़ा साथ आपको इसके help से इसके help से लिखने में आसानी होगी कैसे इन दोनों में पहले आप देखिए सबसे greater number कौन है सबसे greater number 225 है यहां जो दिया है तो आप एक काम करिए यहां पर 225 को greater वाले को हम लोग divide करते हैं इस smaller वाले से तो I think one times जाएगा क्योंकि two times हो जाएगा तो one times हम लोग ले जाते हैं divide करते हैं कितना जाएगा 135 आपको मालूम है यहां होगा 0 यहां क्या आएगा यहां 0 होगा यहां पर आपका हो जाएगा जब subtract करेंगे यहां पर तो एक कहरी ले जाएँगे 12 9 हो गया अब उसके बाद है आपको मालूम है कि यहां जो divisor था वो यहां आ जाता है और इसके remainder से divide करते हैं तो यह आ जाएगा 135 अब यह आएगा one times divide होगा आ गया 90 यहां कितना बज़ा 5 यहां जब आप subtract करेंग इतना आएगा 4 45 अब आप क्या करिए कि इसका जो divisor था वो इसका dividend हो जाएगा मतलब यहां 90 हो गया और जो इस वाले का remainder था remainder वो divisor का काम करने लगेगा इसको divide करेंगे तो complete divide हो जाएगा जब तक remainder ना जा तब तक आप divide करते रहे टू टाइमस में पुरा कैंसिल कर देगा remainder जीरो आ गया ऐसा division आप लोगों ने पढ़ा भी होगा अब इसी को कैसे हमको इस theorem के carding लिखना है वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसके लिए आपको करना क्या है देखिएगा सबसे पहले आप क्या करेंगे इसमें let करेंगे मैं लिखेंगे यहां पे कि we have solution देखिएगा we have two positive integers कितना कितना दिया है यहां पे एक दिया 135 और एक कितना दिया है 225 135 and 225 such that 225 is greater than 135 इतना बात समझ में आया अब यहां के बाद थोड़ा सा हम लोग stepping करेंगे इसके help से step one में लिखेंगे तो फिर आप यहां लिखेंगे according to यहां लिखेंगे अब यहां लिखेंगे step one consider कर लिया अब step second में देखिएगा अगर हम यहां पे लिखना चाहते है कि 135 को यहां जोग अब यहां आ जाएगा तो वो हमारा देखिए second step से आप 90 का हम one में multiply करेंगे into one of less इसमें remainder जोगा है 45 कर देंगे यहां हमने किसको consider किया है diviser 90 को किया है तो आगे लिख दीजिए now consider 90 as diviser यह आपका दूसरा हो गया step 3 में आईएगा step 2 था step 3 में देखिएगा क्या है आपका step 3 में देखिएगा क्या है आपका यहां पे आपका diviser 45 है divided कितना है 90 है फिर यहां पे 90 को लिखना होगा 45 का 2 में multiply करेंगे 45 into 2 करेंगे remainder क्या लिखेंगे 0 लिखेंगे यहां पे हमने diviser किसको suppose किया है यहां पे now consider 45 as diviser आप यहां जो मने dot dot लगा दिया आप वही सेम चीजी लीजेगा ऐसा होगा यह आपको तब तक करना है जब तक कि यह क्या आपको remainder 0 न मिल गया अब यह आगे नहीं होगा final हम क्या लिखेंगे final लिखेंगे यह यह cf ध्रिक ध्याब धेये जजेगा ध्यागा dal यह भाच 100 यह रिमेंडर रिमेंडर 0 Salt 3 ज़कर 12 वही does होता है SCF होता है SCF क्या मिल गया 45 तो जर्रली जो एक डिवीजन लेमा धीरम दिया हुआ है यह SCF को ही define करने के लिए दिया हुआ है कि कैसे how to define the SCF आपको given positive integers अभी मैंने एक सवाल ही बताया एक मेर एक्जामपल बताता हूं उस पे आप उसको भी ध्याजर समझेगा कि इसको मैं रख नहीं करता हूं क्योंकि सवाल से होगा मैं सिर्फ यहां से यह दो नमबर को हटा देता हूं और किसी में आगे मैं इसको पढ़ा देता हूं कोई दूसरा नमबर यहां आप कर दे रहे हैं 867 एंड 225 सपोस करिए कि हमको इसका स्टेफ निकालना है और उसके लिए हम क्या करेंगे फिर मैंने आपको बताया कि अगर आप इस तरीके से डिवाइड करके साइड में आप लिख लेंगे तो आपको इस टेप लिखने में असानी होगी इस वज़ा से इसमें सबसे पहले आ होना 867 है थोड़ा इधर लिखते हैं क्योंकि यह थोड़ा तुक्षा जाता है इधर चला जाएगा 867 डिवाइड कि है 225 क्या यह थ्री टाइम्स जाएगा देख लेते हैं अगर थ्री टाइम्स ले जाते हैं तो यहां 5 हो जाएगा 7 हाँ डिवाइड हो जाएगा देखिए यह हुआ तो कि 4 टाइम्स नहीं आएगा इसका मुंटिप्लाइग 3 टाइम्स से 15 3 टूजा 6 9 हाँ हो जाएगा 9 हो जाएगा यह वन को जाएगा 192 हाँ करेंगे यहां पर आपके लोगNow प्रे Spider Hai क्या हो खट्ताफिए पिर आपने काशका होगा इससे हैं इआ सब्सक्राइब करेंगे तो थ्री आएगा पिर उसके बाद आपको पता है यहां पर कितना हो जाएगा 192 आएगा देखें कितने टाइम्स जाता है शिक्स टाइम्स आएगा नहीं ज्यादा हो जाएगा इसको हम लोग 5 टाइम्स ले जाते हैं तो 165 आजाएगा यहां आएगा 7 मुल्टिप्लाइग करिएगा 53 जा 15 15 15 16 एक करी ले गए ते यहां हो गया 8 यहां किया 2 फिर 33 है वन टाइम्स आएगा 27 आएगा यहां पर बचेगा आपका 6 फिर यहां पर ले आएंगे 27 दिख रहा है हाँ सही है 24 हुआ फिर 3 हाया फिर यहां 6 ले आए 2 6 अब आके 0 मिला तो सायद आपको दिख रहा होगा मैंने थोड़ा एक और तक लेजा के लिख दिया तो यह पहले आप ऐसे डिवैड करके लिख दीजिए अब आपको लिखने में थोड़ी आसानी होगी कैसे देखिएगा फिर अब लोग वाई स्पोस्ट करेंगे क्या लिखेंगे कि वी है we have two positive integers क्या क्या है 867 and 225 यहां लिखेंगे such that 867 is greater than 225 ऐसा दिया हुआ है उसके बाद क्या लिखेंगे इकार्डिंग टू इप्लिट डिवीजन लेमा आपको इस्टेप वाई लिखना है तभी हमने यह डिवाइट पहले से कर दिया था कि इस्टेप लिखने में आपको प्राब्लम ना हो चलिए आप देखें पहले लिखेंगा इस्टेप लिखेंगे स्टेप 1 क्या लिखा जाएगा 867 क्या लिख सकते है 225 3 x 192 कंसिडर किसको करना है इसको करना है जिससे डिवाइड किया है लिखेंगे यहां पे नाओ इसको कंसिडर 225 एज डिवाइजर देखें पहला इस्टेप लिखा है इसको मैं क्या किया इसमें मल्टिप्लाई किया रिवंडल एड किया अगले स्टेप में इसको क्या लिखेंगे इसका इसमें मल्टी 192 का 1 मल्टिप्लाई 33 एड देखेंगा इस्टेप 2 देखेंगा जब आप डिवाइड कर लेंगे तो आपको इस्टेप लिखने में बहुत आसानी होगी 225 है इसको मैं लिखेंगे क्या 192 इंटू 1 ब्लस रिमेंटर कितना एड करेंगे 33 किसको मैं ने सपोस किया है लिखेंगे इस्टेप 2 हो आपका इस्टेप 3 आपका इस्टेप 2 होगा पहला इस्टेप दूसरा इस्टेप यहा तीसरा इस्टेप 192 को हम कितना लिख सकते है 33 इंटू 5 रिमेंडर कितना एड करेंगे 27 सेम यहां लिखेंगे now consider 33 as divisor step 3 4 में आए step 4 step 4 आपका यह है step 4 क्या है 33 लिखेंगे कितना इसको 27 into 1 remainder कितना है 6 यहां पे लिखते हैं हम लोग bracket में now consider 27 as divisor अगला इस्टे देखिएगा step step 5 step 5 में क्या है step 5 आपका यह है 27 को कितना लिख सकते हैं हम लोग लिख सकते हैं 6 into 4 और remainder कितना है 3 now consider 6 as divisor ज्यादा नीचे तो नहीं हो रहा एक step और बचा आ जाएगा यहां पे यहां पे देखिए थोड़ा लॉंग था 6 step तक हम को जाना पड़ा लास्ट में जो आपका यह है यहां 6 को लिख सकते हैं 3 into 2 plus 0 अब जाकर के हमको remainder 0 मिला यहां सेम लिखेंगे now consider 3 as divisor अब आपने देखा जब लास्ट टाइम में हमने 3 से divide किया तब जाकर के हमको remainder 0 मिला तो finally हम इसमें लिखेंगे नीचे यह final step यहां पे नहीं आ सकता पिलान हम कोशिस करते हैं यहां लिखते हैं यह final step के लिए आप थोड़ा उपर आ जाईएगा मीचे एक लाइन ठीचेगा और यहां पे लिखिएगा कोई step नहीं है वो बलकिन आपका answer है final answer है क्या लिखेंगे hcf of तदिया था 867 and 225 is equal to last time आपने किसे divide गया था जो complete divide हुआ था 3 से तो यह हो गया 3 यह आपका क्या हो गया इसका answer हो गया तो इक लिख डिवीजन लेमा हमने बताया उस पर हमने दो कोश्चन साल करवाया और अगर आगे इसमें और भी अभी है लेकिन थोड़ा सा उसके लिख इक्ष्टा बताना पड़ेगा फिर काफी चेंज हो जाएगा वीडियो भी काफी लांग हो जाएगा तो हम नहीं चाहते पहले आप इक लिख डिवीजन लेमा पितना आप लगाईए और भी कोश्चन आप अपने आप से सौल करिएगा और नहीं आता तो कमेट बाक्स में लिखिएगा फिर मैं उसको भी बताऊंगा और इसको थोड़ा सा इस पे कम से कम आड़ दस कोश्चन आप प्रेक्टिस करिए जिससे आप से आप से निकालना अच्छे से जान जाए युक्री डिवीजन लेमा के हेल्प से और अगला वीडियो जो हमारा होगा एक हम नए टापिक के साथ उसमें आप से फिर मिलेंगे और आप से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना और जो बटन है उसमें एक बिल है उसको आप प्रेस करना न भूले वीडियो में हम एक नए टापिक के साथ एक नए जोस के साथ फिर हम से मिलेंगे तब तक के लिए बहुत-बहुत नमस्कार और बहुत-बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए